और बड़ी खबर पटना से JDU कार्यालय में अहम बैठक, ललन सिंह, उपेंद्र कुशवाहा समेत कई नेता बंद कमरे में मंथन कर रहे हैं। आपको बता दें कि JDU कार्यालय में अहम बैठक बुलाई गई है। ललन सिंह, उपेंद्र कुशवाहा समेत कई नेता मौजूद हैं इस बैठक में और इस बंद कमरे में मंथन चल रहा है। आपको बता दें कि बड़ी खबर इस वक्त पटना से JDU कार्यालय में अहम बैठक बुलाई गई है और ललन सिंह, उपेंद्र कुशवाहा समेत कई नेता इस बैठक में मौजूद हैं और बंद कमरे में मंथन चल रहा है। और अधिक जानकारी के लिए पटना से संवाददाता अवनीश हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अवनीश, JDU कार्यालय में अहम बैठक बुलाई गई, इस बंद कमरे में अगर बात करें तो क्या कुछ विशेष तौर पर चर्चाएँ?
हाँ बिल्कुल, देखिए तमाम लोग JDU कार्यालय में जुटे हैं। JDU के तमाम पार्टी के पदाधिकारी हैं, तमाम कार्यकर्ता हैं। हम नीरज कुमार से ही बात करेंगे। सर, लंबी बैठक हुई है अंदर में, क्या लगता है कि जो तमाम लोगों की निगाहें जो है JDU कार्यालय की तरफ है कि कब उम्मीदवारों की घोषणा होगी, कब तक होगा?
पार्टी की न औपचारिक न कोई अनौपचारिक बैठक हुई है, और कोई गुप्त मीटिंग हमारे यहाँ नहीं होता है, और कोई सीक्रेट डील भी हमारी पार्टी में नहीं होता है। यही तो खूबसूरती है जनता दल यू का। हमारी पार्टी के <clears throat> जो विधायक हैं उन लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी को अधिकृत कर दिया, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कर दिया, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जी ने कर दिया। तो फैसला उनका है ना, फैसला आने दीजिए। जब फैसला आएगा तो सबको मालूम हो जाएगा। तो जरा धैर्य, साहस, संयम, ये तीन चीज जीवन में भी जरूरी है। तो धैर्य और संयम रखना चाहिए। राजनीति में कभी बेचैन आत्मा की तरह तड़पना नहीं चाहिए। अरे ये bihar की धरती है ना, इसलिए हम अनुरोध यही करेंगे कि समय आने पर ऐसा फैसला आएगा कि सबको जानकारी मिल जाएगी।
अनिल हेगड़े जी को राज्यसभा का, राज्यसभा भेजने का काम मुख्यमंत्री ने किया है, लगता है कि इस बार भी चौंकाने वाला कुछ फैसला होगा?
क्या फैसला होगा ये उन्हीं को जानकारी है, लेकिन मैंने उदाहरण दिया कि जब लोकतंत्र में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने वोट का अधिकार दिया और ऐसे लोग समय में चुनौती है, मताधिकार को चुनौती है धन बल से, ऐसे में अनिल हेगड़े जैसा व्यक्ति भाई, जिसके bihar की राजनीति में क्या भूमिका है भाई, कर्नाटक के उडुपी जिला का रहने वाला व्यक्ति और देश की सियासत में हम समझते पहला व्यक्ति होगा समाजवादी आंदोलन का जो गैट समझौते के खिलाफ 4000 से ज्यादा दिनों तक लगातार बगैर बरसात बगैर जाड़ा के पार्लियामेंट थाना पर गिरफ्तारी दे रहा हो, जो आज भी दस्तकारी का, दस्तकार का बनाया हुआ जूता और चप्पल पहनता हो, कपड़ा पहनता हो, एक कमरे में रहता हो, तो तो अनूठा उदाहरण है भाई। ऐसा तो राजनीति में कौन प्रयोग किया है जिसका वोट का कोई प्रभाव पर नहीं पड़ता है।
बिल्कुल, देखिए नीरज कुमार जी खुद भी बोलने से बच रहे हैं और उन्होंने थोड़ी देर पहले ही कहा है कि एक बार फिर जो है चौंकाने वाले फैसले होंगे।
जी।
तो जिस तरह से अनिल हेगड़े को JDU ने राज्यसभा भेजने का काम किया है और खुद मुख्यमंत्री ने उनका नाम सुझाया था और उन्होंने राज्यसभा भेजा, इस बार भी तमाम लोगों की निगाहें JDU कार्यालय की तरफ है। तमाम पार्टी के वर्कर, देखिए आपको तस्वीर आपको दिखाएंगे सबसे पहले, सभी तमाम पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो पार्टी दफ्तर पहुंचे हैं और वे लोग अभी इंतजार में हैं कि आखिर कौन होगा, कौन चेहरा होगा जिसको राज्यसभा जो है वो भेजने का काम मुख्यमंत्री करेंगे।
जी।
अच्छा, आप लोग आए हैं पार्टी दफ्तर, आप लोग भी इंतजार में हैं कि कौन है, कौन ऐसा नाम है, कौन चेहरा है जिस जो राज्यसभा जाएगा?
देखिए, हम लोग यहाँ पे कार्यकर्ता हैं, जदयू के पुराने कार्यकर्ता हैं, तो यहाँ पे जो भी पार्टी निर्णय लेगी, हम लोग तो यहाँ पे रूटीन वर्क के तहत यहाँ पे आते हैं और जो नेता का निर्णय होगा हम सभी को मालूम होगा।
आप लोग भी नजर बनाए हुए हैं।
हाँ बिल्कुल, नज़र तो रहेगी ही। पार्टी कार्यकर्ता होने के नाते हम लोग का बनता है कि भाई पार्टी क्या निर्णय लेती है उस पर नज़र रखें।
खंडवाल जी, आप लोग भी नजर बनाए हुए हैं कि कौन वो चेहरा होगा जिसको मुख्यमंत्री एक बड़ी जिम्मेवारी देने जाएंगे?
देखिए, मुख्यमंत्री जी जिसको सुनेंगे वो सटीक ही होगा और हर कार्यकर्ता उसको सिरमौर रूप से स्वीकार करेगा और निश्चित रूप से मुख्यमंत्री का जो भी निर्णय होता है कार्यकर्ताओं में एक उत्साह की संचार होती है, जिसको भी वो चुनेंगे वो निश्चित रूप से bihar के विकास में और केंद्र में आवाज़ उसकी बुलंद होगी।
आप लोग भी इंतजार में हैं?
इंतजार तो सबको है। नीतीश जी देखिए किसको।
आप लोग भी इंतजार कर रहे हैं।
निश्चित इंतजार है हम लोगों का, जो मुख्यमंत्री जी का निर्णय होगा सभी को स्वीकार होगा।
आप लोग भी इंतजार में हैं पार्टी?
बिल्कुल, हम लोग तो बिल्कुल इंतजार में है कि माननीय मुख्यमंत्री जी का जो निर्देश होगा, जो निर्णय होगा, हम लोग के सिरमौर है, तो जैसा रहेगा हम लोग उनके साथ हैं। उसका भी।
बिल्कुल, देखिए तमाम जो पार्टी के जो वर्कर हैं वो पार्टी दफ्तर आए हुए हैं।
जी।
देखिए तस्वीर आपको दिखाएंगे, सभी लोग इंतजार में खड़े हैं कि आखिर कौन होगा, वो चेहरा कौन होगा जिस पर मुख्यमंत्री विश्वास जताएंगे, क्योंकि लगातार कई नाम की चर्चाएं हैं कि आखिर कौन होगा, लेकिन अभी तक इस पर औपचारिक घोषणा नहीं हुई है।
जी।
तो पार्टी दफ्तर में तमाम पार्टी के पदाधिकारी, पार्टी के जो वर्कर है उनका यहाँ पर जमावड़ा है। सभी लोगों की निगाहें भी जो है इस पार्टी दफ्तर की ओर है। खासतौर पे विपक्षी जो पार्टियां हैं उनकी भी नज़र है कि आखिर कौन उम्मीदवार होगा, आखिर जो पुराने जो रहे हैं, सदस्य रहे हैं उनको फिर रिपीट किया जा रहा है या कोई नया चेहरा होगा, अनिल हेगड़े जैसे कोई चेहरे होंगे, तो इसको चौंकाने वाली बात होगी।
जी।
तो तमाम लोग भी इस पर नज़र बनाए हुए हैं।
जी।
खासतौर पे थोड़ी देर पहले ही नीरज कुमार जो पार्टी के मुख्य प्रवक्ता हैं उन्होंने इशारों इशारों में कहा है कि इस बार भी अगर चौंकाने वाले कुछ फैसले आ सकते हैं, चौंकाने वाले नाम आ सकते हैं। तो वैसी स्थिति में लोगों को उम्मीद भी है कि इस बार पार्टी क्या कुछ फैसला लेगी, लेकिन सभी लोगों की निगाहें जो इसी JDU दफ्तर की ओर है कि आखिर JDU के दफ्तर की तरफ से कब तक औपचार औपचारिक ऐलान होता है, क्योंकि अभी तक औपचारिक ऐलान नहीं हुआ है।
जी। जी।
और सभी जो है जो सूचनाएं मिल रही थी कि तीन से चार बजे के बीच में ये जो जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस हो सकता है, लेकिन अभी समय में थोड़ा सा बदलाव किया गया है। जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि थोड़ी देर बाद सभी लोग जो है ये ये बता रहे हैं कि जो बीजेपी के उम्मीदवारों का ऐलान होगा, नाम का ऐलान होगा, उसके बाद संभवतः JDU भी अपने नामों का ऐलान कर सकती है।
जी।
तो थोड़ी देर सभी को इंतजार करना होगा कि आखिर JDU क्या कुछ चौंकाने वाले फैसले इस बार लेती है।
बिल्कुल।